Hello students, welcome to Vidyapeeth. आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, Relations and Functions. ठीक है, तो हमने सेट वाला चैप्टर फुल कंप्लीट कर दिया है। देखने के लिए उसकी प्लेलिस्ट हमारे पास यहाँ पे आई बटन में आ जाएगी। आज से हम Relations and Functions स्टार्ट करने जा रहे हैं। ठीक है, स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो Relations and Functions बेसिकली अभी तक जो हमने सेट चैप्टर पढ़ा था ना, उसका यूज़ करते हुए दो सेट के बीच में क्या रिलेशन हो सकता है, उसके बेसिस पे क्या-क्या नए-नए फंक्शंस बन सकते हैं, फंक्शन क्या होगा वो आगे बताएंगे, ये सब बारे में बातें करेंगे। ठीक है, क्या-क्या अलग-अलग प्रकार के फंक्शन होते हैं, जैसे greatest integer function, modulus function और कई सारे और फंक्शंस होते हैं, सबके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले रिलेशंस भी पढ़ने से पहले हमें एक cartesian product नाम की चीज़ पढ़नी है। वो क्या cartesian product क्या बताता है? सपोज हमारे पास दो सेट हैं, सेट ए है और बी है। अब सपोज सेट ए में फोर एलिमेंट्स रखे हैं, small A B C D, ये सेट है एक हमारा ए, और बी सेट है हमारे पास जिसमें फाइव एलिमेंट्स हैं। सपोज करते हैं one two three four five, right. तो अब इन दो सेट के मदद से ए और बी, देखिए एक cartesian product को हम ए इंटू बी या cartesian product, इस इंटू को यहाँ पे हम दो सेट के बीच में cartesian product कहते हैं। तो ये अप्लाई कैसे होता है, इसका मतलब क्या है, जैसे ए में से और बी में एलिमेंट्स के मदद से हम कितने ordered pair बना सकते हैं। अब ordered pair क्या होता है, अब हमें ए से एक एलिमेंट लेना है और वो इस बी के सारे एलिमेंट्स के साथ ऑर्डरली पेयर हो जाए, ए वन के साथ। ऑर्डरली मतलब पहले ए ही आएगा, जो फर्स्ट एलिमेंट होगा वो हमारा, सपोज हम ए क्रॉस बी कर रहे हैं तो हमारे order pair में फर्स्ट एलिमेंट ए से ही होगा, ठीक है, बी से नहीं हो सकता। अगर हम बी क्रॉस ए करते तो ordered pair में फर्स्ट एलिमेंट हमारा बी से होता, ठीक है, इसका मतलब है ordered pair. ठीक है, अब हमारा ए में से पहला एलिमेंट था ए, तो ए से हम सारे order pair बना देते हैं और ordered pair हमारे राउंड ब्रैकेट में आते हैं। ठीक है, लाइक कोऑर्डिनेट सिस्टम वाले पॉइंट जैसे होते हैं। ठीक है, वो भी एक सपोज, सपोजिटली एक वही है ordered pair टाइप ही होता है कोऑर्डिनेट सिस्टम हमारा। तो हमारे इसमें ordered pair क्या क्या बन जाएंगे, A one, A two, A three, A four, A five, ठीक है। अब ऐसे ही हमारे ए के साथ सारे एलिमेंट्स फिनिश हो गए, सारे पेयर हमारे अब इतनी बन सकते हैं। अब हम बनाएंगे बी से। यहाँ पे वन कॉमा ए वापस नहीं आएगा क्योंकि हमारा पहला एलिमेंट ए से ही होगा, क्योंकि अभी हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ए क्रॉस बी से ordered pair बना रहे हैं, ठीक है। तो अगला हमारा बनेगा बी के साथ, ऐसे ही B one, B two, B three, B four, B five, ठीक है। तो ये चलता जाएगा कितने बार, डी के साथ। तो डी में भी ऐसी हमारे पास पांच और बनेंगे। तो ओवरऑल ordered pair कितने बने हमारे पास, ट्वेंटी फोर इंटू फाइव है ना। ए में हमारे पास फोर थे, बी में फाइव, टोटल हमारे पास बने four into five ordered pairs, ठीक है। तो इन पूरे को कलेक्ट कर लें हम, सभी ordered pair को अगर कलेक्ट कर लें तो उसे कहेंगे हम cartesian product, इसका सेट। जैसे हमारा वो बनता था ना पावर सेट, सभी सबसेट का सेट, सभी सबसेट का कलेक्शन पावर सेट बनता था। तो ऐसे यहाँ पे सभी ordered pairs, सभी ordered pairs का कलेक्शन या उसका सेट हमारा बनता है cartesian product, ठीक है। तो cartesian product क्या बताता है हमें कि ए क्रॉस बी, ए और बी में से हमारे कितने और कौन-कौन से ordered pair बन सकते हैं, ठीक है। तो इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका पता चल गया। अगर ए हमारे पास एक सेट है, बी है, तो cartesian product कैसे लिखेंगे, ए क्रॉस बी। और number of elements in A cross B क्या होगा, number of elements in A into number of elements in B, ठीक है। ये भी पता चल गया कैसे है, गॉट it. तो ये हमारा रिलेशन के लिए बेसिक कॉन्सेप्ट हमारे पास क्लियर हो गया है। इसके कुछ एग्जांपल्स कर लेते हैं। सपोज करते हैं हमारे पास एक P है set one comma two, right. अब हमें बताना है, चलो इसके दो पार्ट में करते हैं। सबसे पहले बताना है P cross P और फिर हमें बताना है P cross P cross P, right. चलो अभी इसका फर्स्ट आंसर देखते हैं, थोड़ा पेन चेंज करके। P cross P, अब वन कॉमा टू और वन कॉमा टू के साथ के ordered pair बनाने हैं। कैसे बनेंगे देखो, इसमें से फर्स्ट वाला ये है, हम ये क्रॉस कर रहे हैं तो वन लिया, यहाँ से वन का पेयर बना दिया, यहाँ से अभी वन लिया, यहाँ से टू का पेयर बना दिया, अब यहाँ से टू लिया, यहाँ का वन के साथ पेयर बना दिया, यहाँ के टू के टू के साथ पेयर बना दिया। इसको हमने कलेक्ट कर लिया ordered pairs को, तो ये हमारा बन गया A P cross P, right. अब हमें बनाना है सेकंड पार्ट में P cross P cross P, ठीक है, हमारे पास पी क्रॉस पी आ गया था, उसको क्रॉस करना है पी के साथ वापस। ठीक है, तो पी क्रॉस पी क्या है, one comma one, one comma two, two comma one, two comma two, ये हमारा सेट है। अब इसमें ये क्या है, पी में वन कॉमा टू। अब देखो, अब यहाँ पे इसका फर्स्ट एलिमेंट ये बन रहा है, इसका इसके साथ पेयर बनाएंगे, फिर इसका इसके साथ। अब देखो पेयर जरूरी नहीं है, यहाँ पे इसे ordered pair भी नहीं कहेंगे, इसे हम थ्री डायमेंशनल में वो लिख सकते हैं पॉइंट्स कि थ्री डायमेंशनल में जैसे हम टू से टू डी में कोऑर्डिनेट सिस्टम लिखते थे ना, ऐसे ही हमारे पास थ्री डी में भी होते हैं, एक्स वाई और फिर जेड आ जाता है। इसको हम वैसे ही लेके चलेंगे। ठीक है, अब हमारे पास वन कॉमा वन दिया है, इसका वन के साथ पेयर बना देंगे पहले, तो ये बन गया। नाउ वन कॉमा वन को टू के साथ, तो वन कॉमा वन तो था ही, टू ऐड हो गया। अब हमारे पास इसका फर्स्ट एलिमेंट फिनिश हो गया, ये उसी की तरह ही है, बस अब यहाँ पे फर्स्ट जो एलिमेंट्स थे ए वाले में वो अभी खुद ही पेयर हैं, उनको हमें इनके साथ और ऐड करना है। तो अब one comma two with one again, फिर one comma two with two, then one two comma one, अभी इस पे आ गए हम two comma one comma one, then two comma one comma two, फिर two comma two comma one, then two comma two comma two, right. Now this is our ordered pair और cartesian product of P cross P cross P. ठीक है, हमने ये भी निकालना सीख लिया। अभी इसके एलिमेंट्स चेक करते हैं। P में हमारे पास टू थे, into two into two, eight बनने चाहिए थे। चेक करते हैं, one two three four five six seven eight. ठीक है, हमारे पास सारे एलिमेंट्स बन गए हैं। ये हमारा ordered pair या cartesian product सही है। ठीक है, ये एक बढ़िया एग्जाम्पल था। इसके एक्सरसाइज की सोल्यूशन की वीडियो नेक्स्ट वीडियो में आएगी। ठीक है, तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा के, ताकि आपकी अगली सोल्यूशन की वीडियो सबसे पहले आए आपके पास। Okay, thank you, bye.